आज हम क्या बनाने जा रहे हैं बताएं आप मलासाब आज हम जो है जिंगो की चावल बनाने जा रहे हैं जिसे सिंदी में सानों बत भी कहते हैं हमारे लोगों को बहुत पसंद आएगा यह हमारी सकाफत में भी शामल है तो आए अब शुरू करते हैं तो दोस्तों, आज हम जो चावल पका रहे हैं, उसमें एक किलो टूटे हुए चावल, जिसको हम जिन्दी में राही भी बोलते हैं, इसमें जिंगी जो पढ़ेंगे, अगर आप साबत लेंगे तो एक किलो होगा, लेकिन जब आ इसको साफ करेंगे तो तकरिवन इस तीन एक पाओ और कोकिंग ओएल और चार अदद लीमो, एक सो ग्राम मिक्स गरम मसाला, नमक हस्पे जाएका, अब हम चावल को साफ कर लेते हैं, अब हम तमाम सबजों को धोकर काट लेते हैं, और गरम मसाला कोट कर तयार कर लेते हैं, इसके बाद हांडी में तेल गरम करके इसमें प्यास गोल्डन होने तक पकाते हैं, मजीद इसमें पानी डाल लेते हैं, ताके प्यास जल न जाएं, पकी हुई गॉल्डन प्यास में अब हम जींगे डालेंगे और इन्हें पकाएंगे, आलू डालेंगे और इन्हें पकाएंगे, हस्पे जरूरत इसमें पानी भी डालते जाएंगे, तामात्र डालेंगे, मल्ला ने गर्म मसाला त्यार कर लिया है, अब हम इसमें एट करेंगे, हरा दन्या काट कर इसमें शामल करेंगे ताकि इसका जाएंगे, अब हम चावल डालेंगे साथ साथ लीमू और टमाटर भी एट करेंगे, हस्पे जरूरत थोड़ा सा पानी जालेंगे और इसे दम पर रख देंगे, चमच से इसे गुमाएंगे ताकि पुलाओ मिक्स हो जाएंगे, और मजीर इसे दम पर रख देंगे, कने जरी माएंगे, प्रभ धुलाओ करेंगे, जरूरत भी मिक्स करेंगे ताकि पुलाओ को जरूरू करेंगे, आप जावल तयार हैं यह आप सरुप कर सकते हैं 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 कर सकते हैं